How to fix MX Takatak app has unfortunately stopped problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है MX Takatak के इस प्रॉब्लम को, इस इशू को कैसे फिक्स कर सकते हैं। ठीक है, कई बार दोस्तों हमारे जो ऐप है उसमें बग आ जाते हैं, तो उसके वजह से ऐप इस तरीके से मिसबिहेव करते हैं। ठीक है, और कई बार क्या होता है, हमारा जो ऐप है वो हमारे डिवाइस सॉफ्टवेयर के साथ अच्छे से रन नहीं कर पाते, यानी कि कॉम्पिटेबल वाइज अच्छे से मैच नहीं हो पाते, तो उसके वजह से भी दोस्तों प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो अभी दोस्तों आपको क्या-क्या करना है, कैसे सॉल्यूशन करना है, ये मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ। इस वीडियो में मैं आपको कम से कम दोस्तों छः से सात सॉल्यूशन बताऊंगा, जिसको आप फॉलो करते हुए अपना प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन है स्टेप बाय स्टेप आपको फॉलो करना है, एंड देन आपको चेक करते रहना है कि प्रॉब्लम सॉल्व हो रहा है या नहीं हो रहा है। सॉल्यूशन को करते जाना है अंत तक। अगर आप सॉल्यूशन करेंगे तो टकाटक का जो प्रॉब्लम है डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक आपको मिल जाएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों अगर आपको इसके रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू आ जाते हैं, हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज करें या फिर व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले हम बेसिक सॉल्यूशन करेंगे। बेसिक पे आप क्या कर सकते हैं, सबसे पहले मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कीजिए, पावर बटन पे प्रेस ऑन होल्ड कीजिए एंड देन रिस्टार्ट कर दीजिए। उसके बाद रिसेंट बटन पर क्लिक करना है, क्लोज ऑल या फिर एक्स मार्क पे क्लिक करके सारे ऐप को क्लोज करना है। इससे क्या होगा, आपका ऐप रिस्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, ऐप रिस्टार्ट हो जाएगा। ऐप रिस्टार्ट होने के बाद एक बार चेकआउट करके देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। कई बार दोस्तों बेसिक सॉल्यूशन से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। अगर सॉल्व होता है प्रॉब्लम तो ठीक है, अगर नहीं होते हैं प्रॉब्लम सॉल्व तो प्ले स्टोर में जाइए, MX Takatak इसको सर्च कीजिए और जाके दोस्तों आप उस ऐप को अपडेट कीजिए। ठीक है, अपडेट करने से क्या होगा, आपका जो बग प्रॉब्लम है वो सॉल्व होगा। अगर कॉम्पेटेबल वाइज जो है वो मैच नहीं हो रहा है आपके मोबाइल सॉफ्टवेयर के साथ, तो अपडेट करने के बाद वो भी फिक्स्ड हो जाएगा। ठीक है, और अपडेट करने के बाद ही आपका जो ऐप है डिवाइस सॉफ्टवेयर में अच्छे से रन कर सकेगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपडेट करें एंड देन मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए, उसके बाद चेक करके देखें प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, कई लोगों का जो प्रॉब्लम है अपडेट के साथ ही साथ फिक्स हो जाते हैं। अगर आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर सॉल्व होते हैं ठीक है, नहीं होते तो जाइए मोबाइल सेटिंग यानी कि नेक्स्ट सॉल्यूशन पे। सेटिंग ओपन करने के बाद स्क्रॉल डाउन आपको करना है, ऐप मैनेजमेंट पर जाना है। ऐप मैनेजमेंट, मैनेज ऐप या फिर इंस्टॉल ऐप करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा किसी भी एंड्रॉइड डिवाइस में। ठीक है, यहाँ पे आपको सर्च करना है MX Takatak. लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, जब भी आप इस ऐप को ओपन करके यूज़ करते हैं तब दोस्तों आपका इंटरनेट कनेक्टिविटी स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। ठीक है, हमेशा इस चीज़ को ध्यान रखिएगा।
तो नेक्स्ट पे क्या करना है, फोर्स स्टॉप कर देना है, स्टोरेज यूजेस पर जाना है, क्लियर डेटा करके आपको सारे डेटा क्लियर कर देना है। डेटा यूजेस पर जाना है, नेटवर्क परमिशन पर क्लिक करना है और चेक करना है अगर क्लोज है वाईफाई, वाईफाई पर सेट किया हुआ है तो आपको वाईफाई एंड मोबाइल डेटा पर सेट कर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको परमिशन पर जाना है, सारे परमिशन आपका अलाउ करना है और उसके बाद जाके आप मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए। मोबाइल रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों चेक करके देखिए एप्लीकेशन प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो चुका होगा। कई लोगों का जो प्रॉब्लम है इतना सॉल्यूशन करने के बाद पूरा फिक्स हो जाते हैं। अगर आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर आपका जो प्रॉब्लम है वो इतने में भी सॉल्व नहीं हो पाते तो फिर आपको क्या करना है, तो री इंस्टॉलेशन प्रोसेस फॉलो कीजिए। री इंस्टॉलेशन प्रोसेस फॉलो करने के लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर पे जाना है, एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देना है। अनइंस्टॉल करने के बाद आपको बैक करना है। बैक करने के बाद दोस्तों सेटिंग पर जाइए, मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट कर दीजिए, ठीक है। अगर अपडेट है तो ठीक है, अगर नहीं है अपडेट तो सॉफ्टवेयर को जाके अपडेट कीजिए ताकि आपके जो ऐप है उसके साथ कंपेटेबल वाइज अच्छे से मैच करे, अच्छे से रन करे, ठीक है। अनइंस्टॉल कीजिए ऐप को और अपडेट कीजिए अपने सॉफ्टवेयर को। उसके बाद दोस्तों जाके प्ले स्टोर को ओपन कीजिए एंड then री इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है। जैसे ही री इंस्टॉल कर लेगा आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो MX Takatak आप अभी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है MX Takatak का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.